We are starting chapter number three measures of dispersion introduction in measures of central tendency जो मैंने लास्ट टाइम आप लोगों के साथ शेयर की थी अगस्त में। तो हमारा मेन ऑब्जेक्टिव क्या था? मीन मॉड मीडियन फाइंड करना, जो बेसिकली तौर पे था। Our main objective was to find the single representative value जैसे सेंट्रल वैल्यू हम कह रहे होते थे। सिंगल रिप्रेजेंटेटिव वैल्यू हम निकालते थे किसी भी डाटा की so that the two or more sets of data could be compare तो दो या दो से ज़्यादा सेट्स जो होते थे डाटा के, वो कंपेयर जो है हो सकते थे एक अच्छी तरीके से। However two or more sets of data can have the same mean और हो सकता है कि दो जो डाटा हमारे पास होते थे, आपने देखे ही होंगे कि उनके सेम मीन हो सकते थे। The same mode same mode भी हो सकते थे और सेम मीडियन भी हो सकते थे। And yet still be quite different in other way और आप क्या कह रहे हैं कि यहाँ पे कुछ चीज़ें क्या होंगी डिफरेंट भी हो सकती हैं। For example consider the following set of scores अगर आपको कुछ सेट ऑफ स्कोर्स हम दे रहे हैं मेड बाय टू बैट्समैन दो बैट्समैन ने ये रन जो है स्कोर किए हैं। A and B in a series of inning एक सीरीज़ थी इनिंग की, उसमें बैट्समैन ए है आपके पास और बैट्समैन बी है आपके पास। इन दोनों के मार्क्स आप देख सकते हैं fifty sixty three forty five thirty six sixty eight thirty three fifty five seventy two forty seven and eighty one. Batsman A के मैंने रीड आउट किए हैं, बैट्समैन बी के देखेंगे आप zero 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 fifty eight one eighty one thirty three forty seven sixty four ninety six seventy one. We can see that above set of scores have the same mean that is X A is equals to X B fifty five. आपने क्या देखा कि ये जो दोनों सेट्स आपके पास आपको मिल रहे हैं इनका मीन जो है सेम है। Still it is clear that two data sets differ, कि दो डाटा सेट्स जो हो सकते हैं वो डिफरेंट हो सकते हैं। In particular there is much more variation in the scores of player A sorry player B than A. To describe this difference quantitatively we use a measure of dispersion. अब हमें ये रिलेशन किस तरीके से निकालना होगा, इसके लिए हमें जो है मेथड ऑफ Dispersion यूज़ करना होगा। अब आपने ये तो नोट डाउन किया होगा बी में कि ज़ीरो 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 है तीन में, लेकिन आपने ये नोट किया कि अचानक से इनके वन एटी वन बन गए तभी तो इनका मीन ज़्यादा आया है। अब क्या कह रहे हैं, a measure of dispersion is the degree of closeness. Measure of dispersion जो होता है हमारे पास एक डिग्री ऑफ क्लोजनेस होती है किसी वैल्यू की फ्रॉम इट्स सेंट्रल वैल्यू, उसकी सेंट्रल वैल्यू से। सेंट्रल वैल्यू आप लोगों को पता ही है, मीन मॉड मीडियन जो होती है वो सेंट्रल वैल्यू होती है। In other words, it may be concluded that a measure of central tendency is a single number to represent a group of data. एक ग्रुप ऑफ डाटा को आपने सिंगल नंबर से रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है, तो वो आपके पास क्या चीज़ बन गई है, सेंट्रल वैल्यू बन गई है। लेकिन where a measure of dispersion is use to measure differences in data, आपको अपने डाटा का डिफरेंसेस निकालना होता है, ठीक है, कि मतलब इसकी लिमिटेशन क्या थी और इसकी लिमिटेशन क्या नहीं है। The most common measures of dispersion are range, आप लोगों ने मैट्रिक क्लास में पढ़ी है। Quartile Deviation, quartile की मीनिंग आपको पता है, फोर के लिए हम कह रहे होते हैं। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि क्या चीज़ है। मीन डेविएशन और मीन एब्सोल्यूट डेविएशन, वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन भी आप लोग पढ़ कर आए हैं, लेकिन और यहाँ पे क्लियर हो जाएगा।
यस, तो अब हमारे पास फर्स्ट है range. It is defined as a total, sorry, it is defined as the difference between the largest and smallest value in a set of data. जो सेट ऑफ डाटा आपको दिया गया है उसकी लार्जेस्ट वैल्यू और स्मॉलेस्ट वैल्यू जो है आपस में माइनस होंगी। मिसाल के तौर पे आपके अगर मैं बात करूँ इंटर में सेवन सब्जेक्ट्स थे, इंग्लिश, उर्दू, स्टैटिस्टिक्स, अकाउंटिंग, ये सारी चीज़ें लेकर आपके सेवन सब्जेक्ट्स थे। आपने हंड्रेड वाले मार्क्स जो हैं वो चूज़ किए हैं कि इंग्लिश, उर्दू और अकाउंट्स में जो है हंड्रेड होते हैं। आपने देखा कि आपके अकाउंट्स में नाइन्टी आए और उर्दू में सेवेंटी, तो आपके नाइन्टी माइनस सेवेंटी हो जाएंगे तो वो रेंज आ जाएगी। ठीक है, रेंज क्या होती है? लार्जेस्ट वैल्यू में से स्मॉलेस्ट वैल्यू को जो है आप लेस कर दें। एग्जाम्पल वन आपके पास दी हुई है, find range in the following data. क्या आपको रेंज निकालनी है कुछ डाटा की? Thirty one, twenty six, fifteen, forty three, nineteen, twenty seven, twenty two, twelve, thirty six, thirty three, thirty, twenty four, twenty and fourteen. आपने सबसे पहले क्या सिलेक्ट करना है? हाईएस्ट वैल्यू। फोर्थ पर आए ज़रा आप, फोर्टी थ्री आपको हाईएस्ट मिल गई है। और यहाँ से आप आ जाएँ one two three four five six seven eight पर आएँ तो ट्वेल्व आपको स्मॉलेस्ट मिल गई है। थर्टी वन क्या है? इसकी रेंज है। इसी तरीके से मैंने क्रॉप नहीं की है picture. Find range in the following frequency distribution, आपको जो है दूसरा साइड भी मिला हुआ है एक्स और एफ का, इसमें भी आप इजीली निकाल सकते हैं लार्जेस्ट वैल्यू कौन सी है और स्मॉलेस्ट वैल्यू कौन सी है। उसके बाद जो है आप इसको इस तरीके से कर लेंगे। अब देखें यहाँ पे क्या कह रहे हैं, फाइव तो आ गया आपके पास range. In case of group और a continuously frequency distribution the range is difference between the upper class boundary of the highest class and lower class boundary of the lowest class. मतलब अपर क्लास बाउंड्री होगी और लोवेस्ट क्लास बाउंड्री होगी, ये आप देख लीजिएगा। इस तरीके से इसको हम निकाल रहे होंगे रेंज का formula. U C B of the highest class, upper class boundary of the highest class और lower class boundary of the lowest class. अब आपको एग्जाम्पल थ्री जो है वो मैं दिखा रहा हूँ, आप देखिएगा। Find range in the following group frequency distribution. Age जो है आपके पास ईयर्स में है और फ्रीक्वेंसी आपको दी हुई है। टेन से ट्वेंटी पे फाइव है, ट्वेंटी से थर्टी पर फिफ्टीन है, थर्टी से फोर्टी पर टू है, फोर्टी से फिफ्टी पर सिक्स है, फिफ्टी से सिक्सटी पर फोर है। तो इसको अभी हम देखते हैं कि किस तरीके से सॉल्व होगा। अब आप देख सकते हैं अपर क्लास बाउंड्री आपके पास कितनी आ रही है, फिफ्टी टू सिक्सटी में सिक्सटी आ रही है, और यहाँ पे जो है टेन से ट्वेंटी में स्टार्ट हो रही है, तो सिक्सटी माइनस टेन जो है इसकी क्या बन जाएगी, रेंज बन जाएगी। आ जाए Quartile Deviation और सेमी इंटर Quartile रेंज, तो ये भूलिएगा नहीं क्योंकि हमारा आया था एक दफ़ा एम सी क्यूज़ तो हम भूल गए थे कि सेमी इंटर क्वार्टाइल जो है ये सेमी आ गया, इंटर आ गया, दोनों आपस में रिलेट हो गए, बन गया क्वार्टाइल, सही है, inter quartile range. The quartile deviation is defined as Q D, quartile deviation is equals to Q three minus Q one divided by two. आपको लिखा हुआ है क्यू वन क्या है, फर्स्ट और लोअर क्वार्टाइल और थर्ड और अपर क्वार्टाइल। देखें example one, find quartile deviation for the following data 10, 13, 9, 6, 4, 9, 18, 8, 7, 5, 14. Solution, first we array the data. Array means arrange. Arrange the data, that is आपने इसको अरेंज कर दिया असेंडिंग ऑर्डर में 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 13, 14, 18। और अगर आपकी स्किल्स बहुत अच्छी हैं, आपकी कमांड्स बहुत अच्छी हैं, तो आप एक्सेल यूज़ करें, और इसको जो है पूरे को ड्रैग करके ए टू जेड वाला जो होता है, वन टू हंड्रेड वाला होता है, मतलब इस तरीके से करें तो आपके पास पूरा आ जाएगा। आपको पता ही था आई थिंक मैंने कि एक्सेल पे हम पूरी पूरी स्टेट सॉल्व कर सकते हैं। खैर यहाँ पे आपने नंबर की काउंटिंग की अलेवन है, क्यू वन निकाल रहे हैं, क्यू वन में भी बच्चे कहते हैं यहाँ पे वन लिख दें, वन लिखेंगे कोई वैल्यू नहीं है वन की ना, मतलब जिससे भी मल्टीप्लाई होगा वही आ जाएगा। N plus one, eleven plus one divide by four fifteen, fifteen जो है डिवाइड होके फोर से, देखें अलेवन प्लस वन कितने हो गए आपके पास, फिफ्टीन कह रहा हूँ sorry, eleven plus one twelve, twelve divide by four, four one ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, थर्ड वैल्यू आ गई ना, थर्ड वैल्यू आई। थर्ड वैल्यू आपके पास क्या है, वन टू थ्री सिक्स से सिक्स आ गई, थ्री नहीं रख लिखेंगे, three N plus one upon four, N plus one क्या eleven plus one upon four, eleven plus one twelve, twelve three ज़ा कर दें आप, या तो फिर ट्वेल्व अपॉन फोर पहले कर दें, जिस तरीके से भी आपको बेहतर लग रहा है। अगर ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स करते हैं तो फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स हो जाएगा आपके पास। Eleven plus one twelve divide by four करते हैं तो थ्री हो जाएगा और थ्री थ्री से आपके पास नाइन हो जाएगा। बात सेम है। Ninth value four five six seven eight nine nine ten और ये आप देख सकते हैं थर्टीन, नाइन्थ वैल्यू क्या आ रही है, थर्टीन आ रही है, थर्टीन को कर दिया। Q three minus Q one, thirteen minus six divide by two three point five, thirteen minus six आपके पास कितने होते हैं सेवन, और सेवन को जब टू से डिवाइड करेंगे टू थ्री ज़ा सिक्स, वन बचा पॉइंट लगा के ज़ीरो लिया, सिंपल है थ्री पॉइंट फाइव। अब हम नेक्स्ट टाइम में क्या करेंगे, आगे के एग्जाम्पल्स को डिस्कस करेंगे as soon as possible. Thanks for watching.